एक आपके साथ एक रैपिट फायर खेलते हैं है ना मैं ग्लास में पानी बीच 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 में पीऊंगा क्योंकि मेरा गला थोड़ा सा वह रखा है मैं कुछ विचारकों के नाम लूँगा जिनको आप बार-बार कोट करते हैं जो भी पहला शब्द आपके जहन में आए जो ृृत्य।। Uganda कॉल्सकी थान्ते तान्ते महाकवी कावी की वो परंपरा जो धर्म, अध्यात्म और जीवन तीनों के बीच एक सेतु बनाती हैं प्रूस्ट के प्रूस्स्त प्रकाश स्तंभ रोशनी है वो मेरे जीवन में प्रूष्ट का बहुत महत्व है मेरे रचनात में जीवन में प्रूष्ट का बहुत बढ़ा योगदान है बोरहेस बोरहेस एक ऐसा गुरू जिससे मैं कभी मिला नहीं यानि मैं कहीं भी फंसता हूं गुरू मंत्र मुझे बोरहेस से मिलता है रास्ताव देवदूत था जिसके पंक जो हैं जूल से हुए थे जगायवस्की जगायवस्की जिसने कविता की उत्तर आधुनिकता मुझे जिससे मैंने सीखी जो एक मैं ये कहूं कि आधुनिक महा कवी मार्केश मार्केश जादू नीच्षे नीच्षे जीवन दर्शन की पूरी खान और मैं यहां पहले भी आया था कुवनाराण की कविता ने यहां पहले भी आया था तो उसको भी पढ़ते हैं मुझे नीच्षे याद आते हैं और नीच्षे को याद कलते हैं कुवनाराण की कविता कि मैं यहां पहले भी आया था eternal recurrence इस पुरी दुनिया में, मैं आज भी उपस्थित हूँ, पहले भी उपस्थित था और बाद में भी उपस्थित रहूंगा कोईट सी, चेयम कोईट सी, एक ऐसा टीचर जो साहित्य और संगीत, जो नमी और रुखापन, जो खारापन और मीठापन दोनों के बीच के अंतर को इस्तिमाल करना सिखाता हूँ पामुक क्लासिक और प्रचलित तोनों के बीच संतुलन और संयम कैसे साधा जाए, ये पामुक निरुदा मैं आपको बीच में रोकूँ, आपने बहुत ही चतुराई से मेरे चारों प्रिये लेकर कों का नाम ले लिया मैंने अपने लिए एक निजी कैनन बना रखा है, बो, मा, को, पा मैंने अपनी सारी चीजें इन चार के संसर्ग से इन चार के मिश्रन से प्राप्त की हैं, तो मैं तो इसके लिए बड़ा धन्यवाद कहूंगा कि आप बोमा कोपा तक आए हुए पाबलो नरुदा, प्रेम के सबसे बड़े गायक, पेसोवा, जो मैं हूँ और जो मैं नहीं हूँ वो सब पेसोवा हैं, यानि इतने रूप हैं, कहें, ऐसे कहें कि एक में अनेक का जो कांसेप्ट है, जो अवधारना है, उसका व्यक्ति के रूप में अनुवाद फरनांदो पेसोवा, कामू, अलबेर कामू, यानि अथक रूप से एक ही काम को बार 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 किये जाओ, फिर भी सफल ना हो, तो रोना मत करो, मिठव सिस अरे वाँ, क्या बात है, विश्वा शिमबोर्सका, उनके बारे में एक शब्द कहना बहुत मिश्किल है, फिर भी मैं उनको जो कहूं, ग्रैंड मदर, ग्रैंड मदर ऑफ और लिट्रेचर, ऐसा कहें, जब विश्वा शिमबोर्सका को नोबल प्राइज मिला था, तो मैं चोटा से था, नौजवान था, और टाइमस ऑफ इंडिया में उनका एक सुंदर साना, कैरी केचर, या पोल्ट्रेट, कलर पोल्ट्रेट बनकर आया था, और पहली पर मैंने विश्वा सिमबोर्सका की तस्वीर देखी थी, और शुवा पत्रिकाओं में ढूंड करके देख तर्मा यानि वो टॉर्च जिसको जला करके हम कई बार हिंदी साहित्य के निविड अंदकार को पार करते हैं, क्रिश्ण बल्देव वैद। क्रिश्ण बल्देव वैद को पढ़कर वैश्विक समकालिनता सीखी जा सकती है, यानि राजेंदर यादव, कमलेश्वर, मोहन राकेश और निर्मल वर्मा यह सब उस समय लिख रहे थे, जिस समय वेस्ट में सैम्वल बैकट लिख रहे थे, लेकर इन सब की लेखन की समका को निता बेकर जैसी नहीं है, क्रिश्ण बल्देव वैद पहली नजर में ही लगते हैं कि हां, यह बेकर के समकालेन हैं, इन के अंदर वो वैश्विक समकालिनता का बोथ है, मुक्ति बोध. महा कवे मुक्ति बोध. कुमार नारायन कुमार नारायन, कुमार नारायन भी मेरे लिए प्रकाश इस्तंब है उसके लिए, उनके लिए एक शब्द मैंने अपनी कविताओं में लिखा है सूर्य प्रभा, चंद्र प्रभा सूर्य का प्रकाश ले करके चांद प्रकाशित होता है और चांद का प्रकाश लेकर के हम जैसे कवी प्रकाश दाते हैं विश्णू खरे मेरे उस्ताद थे और उस्तादों के उस्ताद थे आलोग धन्वा बहुत ही प्रिय कवी पाश पाश भी बहुत ही प्रिय कवी और जिनकी जिनके खून के उबाल में कई बार ठंड के दिनों को हम अलाव की तरह तापते हैं क्या बार इन दोनों को आप कोट नहीं करते हैं लेकिन मैंने पूछ लिया मैं हमेशा कोट करता हूँ पाश को मुझे पाश बहुत प्रिय है मैं उन लोगों में से हूँ हिंदी के जिनोंने पाश को पंजाबी में सुना और गुना है मूल पंजाबी में